सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जब भी playstore को ओपन करते हैं, playstore में किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं या फिर playstore यूज़ करने का ट्राई करते हैं, तो आपको एक एरर देखने को मिलता होगा, कोड एरर कोड 192। अगर आपको playstore पर एरर कोड 192 देखने को मिल रहा है, जैसे कि यहाँ पर लिखा है एरर कोड 192, अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है एरर कोड 192 की, तो आपको क्या करना है आज के वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं, जिससे आपका ये एरर जो है 100% solve हो जाएगा। तो इस वीडियो में आपको हैंड तक बने रहना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए जान लेते हैं एरर कोड 192 को दूर करने के लिए हमें क्या करना है। इसके लिए सिंपल सा काम करना है। सबसे पहले सेटिंग में आना है, स्क्रॉल करना है, ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। सर्च बार देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको सर्च करना है Google Play service. Google Play service को ओपन करना है। यहाँ से गूगल प्ले सर्विस का आपको करना है क्लियर डेटा। नीचे या फिर ऊपर स्टोरेज पर क्लिक कर लीजिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए, मैनेज स्पेस पर क्लिक करिए। यहाँ से क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, क्लियर ऑल डेटा। यहाँ से इसका क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आपको यहाँ पर परमिशंस देखने को मिल रही है, ऐप परमिशंस, यहाँ पर क्लिक करिए। ऐप परमिशंस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जितनी भी परमिशंस होंगी उनको अलाउ कर देना है। देख सकते हैं सभी परमिशंस को आपको अलाउ रखना है। अब देख सकते हैं नो परमिशन डिनाइड, मैंने किसी भी परमिशन को यहाँ पर डिनाइड नहीं किया हुआ है, सभी को अलाउ करके रखा हुआ है। तो आप भी सभी परमिशन को अलाउ कर दीजिए। Then उसके बाद यहाँ पर बैक आइए। बैक आने के बाद डाटा यूजेज जो होता है आपका, उसको आपको अनेबल रखना है, कुछ इस तरह से होगा। डाटा यूजेज को आपको अनेबल रखना है तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो solve हो जाएगी। और उसके बाद जो है यहाँ पर बैकग्राउंड डाटा होगा आपके मोबाइल में, उसको भी आपको अनेबल रखना है। कई मोबाइल्स में होता है ये सेटिंग बैकग्राउंड डाटा की, तो जिस अगर आपके मोबाइल में बैकग्राउंड डाटा की सेटिंग है यहीं पर आपको देखने को मिल जाएगी, तो उसको भी आप अनेबल रखिएगा, तो आपकी प्रॉब्लम solve हो जाएगी। Then उसके बाद जो है बैक आ जाना है आपको। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा playstore. यहाँ पर playstore सर्च करने के बाद आपको जो है ऊपर स्टोरेज पर क्लिक करना है, क्लियर डेटा पर आना है और इसका क्लियर ऑल डेटा कर देना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर ऐप परमिशंस देखने को मिल रहा है, ऐप परमिशंस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से जितनी भी परमिशंस होंगी आपको अलाउ कर देना है। देख सकते हैं कुछ इस तरह से।
नियर बाई डिवाइस अलाउ, सभी परमिशंस मैंने अलाउ कर दी हैं। आप भी सभी परमिशंस को अलाउ रखिए। देन उसके बाद बैक आइए, जो आपका डेटा यूजेस होगा उसको भी आपको सभी को अनेबल रखना होगा कुछ इस तरह से, ठीक है, रोके कर देना है। देन बैक आ जाना होगा। ये काम आपको ज़रूर से करना होगा गाइज। देन उसके बाद एक काम आप ज़रूर कर लीजिएगा, एक बार अपने मोबाइल को बंद करके फिर से चालू कर लीजिएगा, या फिर रिबूट करके ऑन करिएगा, या फिर रिस्टार्ट करके ऑन कर लीजिएगा। जैसे आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम solve हो जाएगी, किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। तो गाइज बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.